हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम एक नया chapter metal and non metal शुरू करने जा रहे हैं। Metals and non metal, धातु और अधातु। ठीक है बच्चों, तो इसमें से काफी सारा कोर्स कट भी गया है, लेकिन टेंशन ना लीजिए, मैं आपको ए टू जेड पूरा कंप्लीट कराऊंगा यहाँ पे चैप्टर। ठीक है, और उसके बाद फिर इसके अंदर फिर कुछ भी ऐसा नहीं बचेगा आपके लिए कि कुछ मुसीबत आ जाए कि हाँ जी ये नहीं हो रहा सॉल्व, ये नहीं हो रहा सॉल्व। आपको इसके अंदर कंप्लीटली हर तरीके से सारे के सारे इक्वेशन और सारे के सारे टाइप्स की क्यों हो रहा है, क्या रीजन है, वो सब समझ में आ जाएगा। तो पहले मैं सबसे पहले आपको मेटल शुरू करवाऊंगा और आज मैं मेटल की बारे में मेटल के बारे में थोड़ी सी बातें करेंगे। जैसे कि अगर मैं कहूं आपसे मेटल क्या होता है तो आप मुझे क्या जवाब देंगे? तो आप वही बोलेंगे जो आवाज कर सकता है, ठीक है, जो चमकदार हो सकता है, या भाई जो अपने में से बिजली को कंडक्ट कर सकता है, हीट को कंडक्ट कर सकता है, ये सारी चीजें। तो भाई ये हुई इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी। अब प्रॉपर्टी दो तरीके की होती है, एक होती है फिजिकल, एक होती है भाई क्या अपना केमिकल। तो फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है और कैसे करती है, केमिकल प्रॉपर्टी क्या होती है और कैसे काम करती है, तो ये सारी बातें हम लोग एक एक करके जानेंगे। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं फिजिकल प्रॉपर्टी की, अगर मैं बात करूं फिजिकल प्रॉपर्टी की, तो सबसे पहले अगर हम फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो ये कम से कम 11 से 12 प्रॉपर्टीज हैं इसमें। लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिरकार मेटल होते कौन है। तो अगर हम बात करें कि मेटल कौन होते हैं, धातु कौन होते हैं, तो आप जवाब देंगे कि भाई वो होते हैं मेटल जो किसी रिएक्शन के दौरान अपने इलेक्ट्रॉन्स को, अपने आयंस को डोनेट करते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, डोनेट करते हैं, वो मेटल्स होते हैं। मतलब वो, ठीक है, वो जो अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, तो यानी electron donating elements, electron donating elements, वह तत्व जो इलेक्ट्रॉन दान करते हैं, ठीक है, वह तत्व जो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, दान करते हैं। ठीक है बच्चों, तो जब हम लोग इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, दान करते हैं, तो इसीलिए इस वजह से इसे मेटल कहा जाता है, धातु कहा जाता है। जब रिएक्शन की बारी आती है तो वहां पर मेटल क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करते हैं। या दूसरी भाषा में, या दूसरी भाषा में जिन पर प्लस आयंस होते हैं, जिनके पास क्या होते हैं, प्लस आयंस होते हैं, ठीक है, which have, which has positive ions, positive ions या मींस कटायन, या वही क्या कटायन, कि जिनके पास धनात्मक आवेश हो या कटायन हो, जिनके पास धनात्मक आवेश हो या कटायन हो, या कटायन हो, ठीक है। इस तरीके से बच्चे पाए जाने वाले एलिमेंट्स को हम लोग क्या कहते हैं, मेटल कहते हैं। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए ये आपने नोट कर लिया होगा। अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारे, क्योंकि देखो भाई मेटल कहां से निकलता है, हमारे अर्थ क्रस्ट से, मतलब जो अर्थ जो है, अर्थ के ऊपर भाई हमारी लेयर है, क्रस्ट है, मेंटल है, कोर है, इस तरीके से हमारे अर्थ बनी है। ठीक है, तो अर्थ क्रस्ट में यानी धरती के ऊपरी हिस्से में, अर्थ के ऊपरी हिस्से में, ठीक है, अर्थ क्रस्ट, ठीक है, अर्थ क्रस्ट जिसे हम लोग भूपर्पटी कहते हैं, क्या कहते हैं, भूपर्पटी। इस पे सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, कौन सा मेटल सबसे ज्यादा पाया जाता है, तो आप बताएंगे कि अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा पाए जाने वाला मेटल एल्यूमिनियम है। ठीक है, ठीक है, तो हिंदी यानी क्या लिखेंगे यहाँ पे, थर्ड पॉइंट लिखेंगे, the most abundant element, the most abundant metal, ऐसे लिखना, the most abundant metal in earth crust is, the most abundant element, या सॉरी एलिमेंट बोल रहा हूं, metal, the most abundant metal in the earth crust is aluminium. ठीक है, धरती की भूपर्पटी में सबसे अधिक पाए जाने वाला, धरती की भूपर्पटी में सबसे अधिक पाए जाने वाला धातु एल्युमिनियम है। कौन है? एल्युमिनियम है। ठीक है जी, चलिए अब एक एक करके मैं सबकी फिजिकल प्रॉपर्टी लिखवा रहा हूं। पहले मैं मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टी लिखवाऊंगा, फिर उसकी केमिकल प्रॉपर्टी लिखवाऊंगा, फिर मैं नॉन मेटल की फिजिकल लिखवाऊंगा और फिर नॉन मेटल की केमिकल। तो इसमें हमारे, हमें कम से कम दो से तीन क्लासेस लग जाएंगी, लेकिन टेंशन मत लीजिए। अब मैं बड़े जोर शोर के साथ और बड़ी तेजी के साथ आपके कोर्स को, ठीक है, एक एक पॉइंट को कवर करते हुए चलूंगा। ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले मेटल्स की property, physical properties of metal, topic लिख लेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, धातुओं, धातुओं, धातुओं के भौतिक गुणधर्म, धातुओं के भौतिक गुणधर्म। ठीक है भाई, चलो लिखना जरा। पहला लिखो, metals are malleable, metals are malleable, malleable, that is metals can be beaten, that is metal can be beaten into thin sheets with hammer, into thin sheets with hammer. Hindi वाले, धातु आघात वर्ध्य होते हैं, धातु आघात वर्ध्य होते हैं, धातु आघात वर्ध्य होते हैं क्योंकि यह पीटने पर, हथौड़े से पीटने पर फैल जाते हैं, क्योंकि यह हथौड़े से पीटने पर फैल जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, ठीक है, next, metals are ductile, metals are ductile, that is metal can be drawn into thin wires, that is metals can be drawn into thin wires. Hindi वाले, धातु तन्य होती है, धातु तन्य होती है, धातु तन्य होती है, धातु तन्य होती है और उनको खींचकर पतली तार में बनाया जा सकता है, और उनको खींचकर पतली तार में बनाया जा सकता है। ठीक है, चलिए, ठीक है, नेक्स्ट। अब अगर आपसे पूछे सबसे ज्यादा डक्टाइल मेटल कौन सा है इसी में, यानी सबसे ज्यादा तन्य धातु कौन सा है, तो आंसर है गोल्ड। तो लिख लो, gold is the most ductile metal, gold is the most ductile metal. सोना सबसे अधिक तन्य है, सोना सबसे अधिक तन्य है। ठीक है, नेक्स्ट, Next, metals are the good conductor of heat. Metals are the good conductor of heat. धातु ऊष्मा की सबसे अच्छी सुचालक है। धातु ऊष्मा की चालक है, ऐसा लिख लेना। धातु ऊष्मा की अच्छी चालक है। धातु ऊष्मा की अच्छी चालक है। और सबसे अच्छा मेटल कौन सा होता है हीट का? तो आपको पता ही है सिल्वर। तो लिख लो, silver metal is the best conductor of heat. Silver metal is the best conductor of heat. Silver धातु ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक है, ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक है। नेक्स्ट लिख लो, metals are also good conductor of electricity. Metals are also good conductor of electricity. Metals are also good conductor of electricity. Hindi वाले लिखेंगे, धातु विद्युत की भी अच्छी चालक है। धातु विद्युत की भी अच्छी चालक है। देखो वैसे तो भाई इलेक्ट्रिसिटी कॉपर एल्युमिनियम में भी पास अच्छा करता है, लेकिन सबसे बेस्ट अगर बात की जाए तो सिल्वर है। कौन है? सिल्वर। तो लिख लो, silver metal is the best conductor of electricity. Silver धातु विद्युत की भी अच्छी चालक है। सिल्वर धातु विद्युत की भी अच्छी चालक है। ठीक है, चलिए next, metals are shiny and can be polished. Metals are shiny and can be polished. धातु चमकदार होते हैं और उन्हें रंगा जा सकता है। धातु चमकदार होते हैं और उन्हें रंगा जा सकता है। ठीक है, लेकिन बच्चों कभी-कभी, कभी-कभी मेटल्स की शाइन जो है वो कम हो जाती है। तो क्यों हो जाती है? मैंने आपको याद करो फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया था कि उसमें ऑक्साइड या सल्फाइड लेयर चढ़ जाती है, जिससे उसकी ब्राइटनेस घट जाती है और डलनेस बढ़ जाती है। ठीक है, तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि भाई मेटल की, अ, मेटल की शाइनी, शाइननेस कभी-कभी कम हो जाती है तो किसकी वजह से, तो लिख लोगे metals can be dull, metals can be dull, ऐसा लिखना, metals, metals can, हाँ, metals can be dull in appearance due to the formation of, due to the formation of Due to the formation of a thin layer of oxide, a thin layer of oxide comma carbonate and sulfide and sulfide on their surface, on their surface. ठीक है, हिंदी वाले लिखेंगे, कभी कभी, कभी कभी धातु चमकदार, धातु चमकदार रूप खो देते हैं। कभी कभी धातु चमकदार रूप खो देते हैं, चमकदार रूप खो देते हैं, क्योंकि उन पर, क्योंकि उन पर oxide comma carbonate, oxide comma carbonate और सल्फाइड जैसी पर, पतली परतें चढ़ जाती हैं। ऑक्साइड कॉमा कार्बोनेट तथा सल्फाइड जैसी पतली परतें चढ़ जाती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी नंबर 6, metals are, metals are generally hard, metals are generally hard, धातु सामान्यतः ठोस होते हैं, धातु सामान्यतः ठोस होते हैं, सॉरी ठोस नहीं कठोर होते हैं, सॉरी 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 कठोर होते हैं। ठीक है, दो को छोड़ के, दो को छोड़ के कौन भाई, कौन से दो छोड़ के? सोडियम और पोटेशियम, क्योंकि वो इतने ज्यादा मतलब, मतलब कठोर होते ही नहीं, सॉफ्ट होते हैं कि उनको चाकू से भी आराम से क्या किया जा सकता है, कट किया जा सकता है। ठीक है, तो लिखेंगे जरा, except sodium and potassium, except, except sodium and potassium, because they can be cut by, they can be cut by, they can be cut by, they can be cut by knife. ठीक है जी, they can be cut by knife. ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट लिखेंगे, मेटल्स आर स्ट्रॉन्ग, धातु मजबूत होते हैं, दो को छोड़कर। मेटल्स आर स्ट्रॉन्ग, धातु मजबूत होते हैं, दो को छोड़ के, किस किस को? सोडियम एंड पोटेशियम, किस किस को? Sodium and potassium.
ठीक है, सोडियम एंड पोटेशियम। अगला, metals are solid at room temperature, metals are solid at room temperature. धातु कमरे के ताप पर ठोस है, धातु कमरे के ताप पर ठोस है, एक को छोड़कर। धातु कमरे के ताप पर ठोस है, एक को छोड़कर, किसे? मरकरी, क्योंकि मरकरी रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में होता है। मरकरी रूम टेम्परेचर पे कैसा होता है? लिक्विड स्टेट में होता है। तो लिखो इस बात को, mercury except mercury because it is found in liquid state, because it is found in liquid, liquid state at room temperature, at room temperature. यह कमरे के ताप पर ठोस है, धा-, धातु कमरे के ताप पर ठोस है, ठीक है भाई, मरकरी को छोड़कर, मरकरी को छोड़कर, मरकरी को छोड़कर, क्योंकि, क्योंकि वह कमरे के ताप पर तरल अवस्था में पाया जाता है, क्योंकि वह कमरे के ताप पर तरल अवस्था में पाया जाता है। ठीक है जी। Next, metals have high melting and boiling point, metals have high melting and boiling point, metals have high density, high melting and boiling point. धातुओं के गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, धातुओं के गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, धातुओं के गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, दो को छोड़कर, पता ही है, सोडियम पोटेशियम, तो लिख लो सोडियम पोटेशियम को छोड़कर, ठीक है जी। Next, metals have high density, metals have high high density. अच्छा एक बात और, अ, एक बात और लिखवाना चाहूँगा मैं कि जैसे मैंने बोला ना मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट सोडियम पोटेशियम का भी कम होता है, तो दो और है मेटल ऐसे, दो और का भी है, गैलियम और सीजियम, ठीक है, गैलियम और सीजियम, इनका भी मेल्टिंग पॉइंट कम होता है और ये दोनों मेटल होते हैं, इनको हाथ हथेली पे भी रख दोगे ना तो पिघल जाएँगे, हथेली पे भी रख दोगे तो पिघल जाएँगे, तो इनका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होता है बच्चों, कम होता है, ठीक है। चलिए ये बात ध्यान रखिएगा। तो लिखेंगे metals have high density, metals have high density, ठीक है, मेटल्स हैव हाई डेंसिटी, ठीक है, दो को छोड़कर सोडियम पोटेशियम, दो को छोड़कर सोडियम और पोटेशियम। नेक्स्ट लिखेंगे metals are sonorous, metals are sonorous, धातु आवाज करते हैं, धातु आवाज करते हैं, धातु आवाज करते हैं, ठीक है। अगला, metals are usually have grey, grey colour, metals are usually in grey colour, ठीक है, अधिकतर धातु धूसर रंग के होते हैं, अधिकतर धातु धूसर रंग के होते हैं, दो को छोड़कर बच्चों, कितने मेटल को छोड़ के? दो को। कौन कौन से भाई? एक तो हो गया हमारा कॉपर, क्योंकि कॉपर ब्राउन कलर का होता है, है ना, और एक हो गया हमारा गोल्ड, क्योंकि गोल्ड हमारा कैसा होता है? ब्राउन का, ये कैसा होता है? येलो कलर का होता है भाई। कैसे कलर का होता है? येलो कलर का होता है, ठीक है। चलो ठीक है जी, चलिए तो ये खत्म हो गया। अब लिखेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स, लिख लो केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल। यहां से भाई बड़े काम की चीजें आपके लिए हाजिर होंगी, ठीक है। मिटा रहा हूं ये सब, ये तो उतार ही लिया होगा। केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। तो पहले मैं आपको लिखवा रहा हूं कुछ चार्ज, जिसको आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना भाई। अगर ये चार्ज याद नहीं करोगे तो बस समझ जाओ कि भैया फिर तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम, क्योंकि ये पूरा चैप्टर इन्हीं चार्जेस पर, आवेशों पर भाई टिका हुआ है। तो इसलिए प्लीज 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 सभी बच्चे चार्ज याद करेंगे, ठीक है। ठीक है, एक बार फिर से लिख लेते हैं। हाइड्रोजन प्लस वन, हीलियम तो छोड़ दो, वो तो नोबल में आ गया, लिथियम प्लस वन, उसके बाद कौन है? Beryllium plus two, boron plus three, ठीक है।
आ, फिर आता कार्बन, उसको छोड़ दो। फिर आता nitrogen minus three, oxygen minus two, fluorine minus एक, नियान छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि वो भी नोबल गैस में आता है नियान भी। Sodium plus one, magnesium plus two, ठीक है, एल्यूमिनियम प्लस थ्री, उसके बाद फॉस्फोरस माइनस थ्री, ठीक है, sulphur minus two, chlorine minus एक, आर्गन छोड़ दो, calcium plus two, potassium plus one, ठीक है, कॉपर प्लस टू, और क्या है, एफ ई प्लस टू भी है और प्लस थ्री भी है, ठीक है, एफ ई का। अगला Z N plus two, B A plus two यानी बेरियम, ठीक है, जेड एन का जिंक, ठीक, C O three carbonate minus two, N H four ammonium plus one, N O three nitre nitrate minus one, ठीक है, O H hydroxide minus one, ठीक। अगला क्या है और क्या होता है, S O four sulphate minus two. तो इस तरीके से ये याद करो बच्चों, तब जाके काम बनेगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। अब एक एक करके मैं सारी प्रॉपर्टी कराने जा रहा हूं केमिकल की, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, ठीक है। चलो देखो जरा, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, पहले पहली प्रॉपर्टी, इसको वीडियो पॉज करके पहले जल्दी से उतार लो। लिखेंगे पहला, reaction of metal with oxygen, reaction of metal with oxygen, oxygen की मेटल के साथ रिएक्शन, ठीक है जी। चलिए, तो रिएक्शन ऑफ मेटल, पहला पहला केमिकल रिएक्शन का पहला reaction of metals with oxygen, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ धातु की अभिक्रिया। क्या होता है बच्चों कि जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं क्या कि ये देखिए ध्यान से, ठीक है, ध्यान से देखिएगा क्या कहना चाह रहा हूं मैं। हाँ जी, मेटल की रिएक्शन ऑक्सीजन से तो वो बनाता है मेटल ऑक्साइड। ठीक है, क्या बनाता है? मेटल ऑक्साइड। यानी अगर धातु की अभिक्रिया ऑक्सीजन से करा दें तो वो धातु ऑक्साइड बनाता है। क्या बनाता है? धातु ऑक्साइड बनाता है। लेकिन अगर लेकिन अगर अगर इसी मेटल ऑक्साइड को, धातु ऑक्साइड को वाटर में मिला दिया जाए, ठीक है, तो ये मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है। क्या बनाता है? मेटल हाइड्रोक्साइड, मतलब धातु हाइड्रोक्साइड। ठीक है, अब ध्यान से सुनेंगे कि होता क्या है बच्चों। मेटल ऑक्साइड ना कई प्रकार के होते हैं। अब मेटल ऑक्साइड कुछ ऐसे होते हैं जो वाटर में डिसॉल्व भी हो जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो वाटर में डिसॉल्व नहीं भी होते हैं। जो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं वो एल्कली बनाते हैं। वो क्या बनाते हैं? एल्कली। मैं आपको बता दूं, मेट, मैं जो मेटल हाइड्रोक्साइड होते हैं ना, जो सॉरी मेटल ऑक्साइड, ये दो तरीके के होते हैं। एक वाटर में सॉल्यूबल घुलनशील और एक होता है इनसॉल्यूबल मतलब अघुलनशील। ठीक है जी, एक होता है घुलनशील, एक होता है अघुलनशील। अब बात आती है कि मेटल ऑक्साइड सॉल्यूबल घुलनशील मतलब इनसॉल्यूबल अघुलनशील। अब भैया एक बात बताओ, जब घुलनशील है तो ये बनाएगा क्या? ये बनाएगा एल्कली, ठीक है, यानी कि क्षार, क्षारक बनाएगा, ठीक है। और इनसॉल्यूबल है तो भाई क्या है? तब भी तो ये क्या है? तब भी तो बेस ही है, तब भी तो क्षारक ही है, ठीक है, क्योंकि मेटल ऑक्साइड होता ही किस नेचर का है? बेसिक नेचर का होता है, क्षारीय प्रकृति का होता है, ठीक है। बस सॉल्यूबल हो गया तो एल्कली बन गया, ठीक है, और अगर इनसॉल्यूबल है तो वो क्षार है, मतलब सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों ये कंसेप्ट जाता है, ठीक है। तो हमें अब ये पढ़ना है, तो देखिए जरा, जैसे मान लीजिए सोडियम है, सोडियम को ऑक्सीजन के कांटेक्ट में लेकर आए, मतलब जैसे ही ऑक्सीजन को कांटेक्ट में लेकर आए किसको? सोडियम को, तो बन गया Na2O, यानी कि sodium oxide. Sodium plus O2 तो बन गया सोडियम ऑक्साइड, ठीक है। क्यों? क्योंकि सोडियम का चार्ज प्लस वन होता है, O का चार्ज माइनस टू होता है, दो इसके नीचे एक इसके नीचे। इसी प्रकार अब इसी Na2, Na2O को किससे करूंगा? H2O के साथ रिएक्शन करा दूंगा तो इसमें सोल्यूबल हो जाएगा और बन जाएगा NaOH।
क्या बन जाएगा? NaOH। तो इस तरीके से बच्चों हम लोगों ने ये प्रोडक्ट देखा, ठीक है। और भी रिएक्शन कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपने ले लिया के, के प्लस में O2, पोटेशियम प्लस में O2, तो ये बन जाएगा K2O, पोटेशियम ऑक्साइड। क्या बन जाएगा? Potassium oxide. अब जब इसी पोटेशियम ऑक्साइड को आप जब H2O के साथ कराएँगे तो ये बन जाएगा KOH। क्या बन जाएगा? KOH, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड. और ये NaOH, ये क्या बन जाएगा? मेटल, मेटल मतलब सोडियम, और OH का मतलब हाइड्रोक्साइड यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये बन गया KOH, K मतलब पोटेशियम, OH मतलब हाइड्रोक्साइड, तो क्या? Potassium hydroxide. और बना कैसे भाई? ये कैसे बना K2O? K का चार्ज प्लस वन, O का चार्ज माइनस टू, दो इसके नीचे एक इसके नीचे, देख रहे हो सब कुछ आपके सामने है। K का चार्ज प्लस वन, O का चार्ज माइनस टू, सब कुछ आपके सामने है। तो ये बन गया बच्चों हमारा कि reaction of metal with oxygen. और जब इन्हीं को वाटर में डिसॉल्व कर दिया जाता है तो क्या बन जाता है? ये एल्कली बन जाता है। क्या बन जाता है? एल्कली। अगर घुल गया, सॉल्युबल हो गया तो एल्कली, ठीक है, और इनसॉल्युबल रह गया तो बेस तो है ही, और एल्कली भी बेस ही होता है, बस सॉल्यूशन फॉर्म में हो जाता है, ठीक है। तो फटाफट इसको नोट कीजिए, ठीक है, इसे नोट कीजिए आप लोग, ठीक है। इसके आगे की प्रॉपर्टी मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊँगा, ठीक है, ये नोट कर लीजिए, ठीक है। इसी में और भी बहुत सारी चीजें हैं, तो इसके आगे की प्रॉपर्टी हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। मैंने अभी आपको सिर्फ और सिर्फ दो एग्जांपल दिए हैं, इसके बाद भी एक दो एग्जांपल और दूँगा और नए नए टॉपिक पढ़ाऊँगा। चलिए, तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।